हेलो दोस्तों, आज हम बनाएंगे गेहूं का आटा और आलू से बहुत ही टेस्टी नाश्ता। तो कभी भी हल्की फुल्की भूख हो या टिफ़िन के लिए बनाना हो तो आप इस तरीके से नाश्ता बनाएंगे तो बहुत ही टेस्टी लगेगा और बच्चे बार-बार मांग के खाएंगे। तो ये हमने दो आलू को छील के पानी में डाल दिया था ताकि ये काले ना पड़ जाएं। तो एक चाकू ले लेंगे और चाकू से इसे कट कर लेंगे। तो ऐसे करके ये आप देखिए, तो ऐसे करके और इसे ऐसे छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लेंगे, ज़्यादा छोटे भी नहीं करेंगे, मीडियम साइज़ के ही रखेंगे। और ऐसे करके सारे ही आलू को कट कर लेते हैं। तो बहुत ही टेस्टी नाश्ता बनने वाला है। आप कभी भी इसे नाश्ते को पाँच मिनट में बना के आप रेडी कर सकते हैं। तो ये आप देखिए, हमने दोनों आलूओं को कट कर लिया है। उसके बाद इधर हमने पानी गर्म करने रख दिया था और इसे आलू को हम इसमें पानी में डाल देंगे और इसे सात से आठ मिनट तक उबलने देंगे। तो आलू को आप चेक करके ले सकते हैं कि पका है या नहीं पका है, तो चेक कर सकते हैं। तो हम गैस को बंद कर रहे हैं। उसके बाद चेक कर लेते हैं इसको, क्योंकि ये अभी हमने खोल के देखा था तो हल्के हल्के से रह गए थे, तो हमने दो मिनट के लिए और पका लिया था इनको। तो अब ये बिल्कुल अच्छी तरह से हो गए हैं, आप देख सकते हैं। तो इसको क्या करेंगे, इसको गैस बंद करके इसका पानी हम फेंक देंगे और ये आलू को हल्का सा ठंडा होने के लिए रख लेंगे। ज़्यादा ठंडा नहीं करेंगे, हल्का सा ही ठंडा होने के बाद हम एक कांटा ले लेंगे और उससे इसे मैश कर लेंगे। ऐसे करके आप चाहे तो इसे ग्रेट भी कर सकते हैं। तो ऐसे ही करके हम बिल्कुल बारीक कर लेंगे, कोई भी गुठली इसमें रहनी नहीं चाहिए, इसलिए बिल्कुल बारीक करके इसको मैश कर लेते हैं। तो ये आप देखिए, गरम-गरम रहेंगे तो अच्छी तरह से मैश हो जाएंगे ये। तो ये हमने बिल्कुल बारीक कर लिया है इनको। तो इनको हटा देते हैं और एक बाउल ले लेते हैं और बाउल में इसे आलू को डाल देंगे। तो ये हमने सारे ही आलू को बाउल में डाल दिया है। तो उसके बाद इसमें थोड़ी सी मसाले ऐड कर लेंगे। तो ये हम नमक डाल लेंगे, नमक स्वाद के अनुसार ही डालें। उसके बाद इसमें डाल लेंगे ये थोड़ा सा गरम मसाला डाल लेंगे। तो मसाले आप अपने हिसाब से इसमें ऐड कर सकते हैं, कोई से भी मसाले। थोड़ा सा हम चाट मसाला इसमें डाल रहे हैं और थोड़ा सा चिली फ्लेक्स डाल लेंगे। आप चाहे तो इसमें हरी मिर्ची हरी मिर्ची भी डाल सकते हैं। थोड़ा सा धनिया की पत्तियां डाल रहे हैं, मसाले बिल्कुल कम डाल रहे हैं इसमें। तो धनिया की पत्तियां भी बिल्कुल बारीक काट के डालें और इसे मिक्स कर लेते हैं। तो अच्छी तरह से आलू पे अच्छी तरह से मिक्स हो जाए मसाला।
आप चाहे तो इसे हाथ से भी मिक्स कर सकते हैं। तो ऐसे करके और अच्छी तरह से मिक्स करके उसके बाद हम और चीज़ें भी इसमें ऐड करने वाले हैं। तो ये हमने 1 कप गेहूं का आटा लिया है, छोटा कप है, आप किसी कटोरी से या उससे नाप के ले सकते हैं। तो इसे आटे को भी हम इसमें मिक्स कर देंगे और उसके बाद इसमें डाल लेते हैं। थोड़ा सा हम ये सोडा डाल रहे हैं, खाने वाला जो सोडा होता है, बिल्कुल एक चुटकी डाल रहे हैं। और 1 चम्मच हम रिफाइंड डाल रहे हैं इसमें। उसके बाद इसे मिक्स कर लेते हैं। तो इसको हमें डो बनाना है, तो इसको क्या करेंगे, हम हाथ से ही मिक्स करेंगे। तो थोड़ी देर के लिए हमने इसे ऐसे ही मिक्स कर लिया था। उसके बाद हम कांटे को हटा लेते हैं और इसे हाथ से अच्छी तरह से मसल के डो बना के तैयार कर लेंगे, ऐसे करके, ताकि हमारे आलू और गेहूं का आटा है वो अच्छी तरह से आपस में मिक्स हो जाए। तो ऐसे मसल के, जैसे हम रोटी के लिए बनाते हैं उतना हार्ड नहीं बनाएंगे, इसको थोड़ा गीला ही रखेंगे। तो हल्का सा पानी इसमें डाल लेते हैं और हल्का हल्का पानी डाल के इसका डो बना लेंगे। तो अभी भी इसमें पानी की थोड़ा ज़रूरत है, तो हम थोड़ा थोड़ा करके ही इसमें डाल रहे हैं। जितना अच्छा हम इसे गूंथेंगे उतना अच्छा ही हमारा nasta बनके तैयार होएगा। तो इसलिए हम थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसे अच्छी तरह से गूंथेंगे। तो ये आप देखिए, हमने अच्छा सा डो बना के बिल्कुल तैयार कर दिया है। तो हाथों पे थोड़ा सा तेल लगा लेंगे और बिल्कुल छोटी छोटी सी लोई ले लेंगे, बिल्कुल पूरी की पूरी से भी छोटी ले रहे हैं हम, बिल्कुल थोड़ी थोड़ी सी। और ऐसे ऐसे बना लेते हैं इसको, ज़्यादा मोटी नहीं रखेंगे, बिल्कुल पतली पतली सी ही बनाएंगे। तो ये बना के हमने तैयार कर दिए हैं कुछ। तो उसके बाद इधर तेल गरम कर लिया था हमने। तो एक एक करके जितनी भी कढ़ाई में आएंगी उतनी हम डाल लेते हैं। तो तेल अच्छा गरम हो गया है, तो गैस को मीडियम पे कर लेंगे और जितनी भी आएंगी उतनी डाल लेते हैं। तो एकदम फुला फुला सा nasta, थोड़ी देर के लिए इसे हम बिल्कुल भी छेड़ेंगे नहीं। तो ये अपना आप ही देखिए आप ऊपर आने लग गए हैं और इनका कलर भी चेंज होने लग गया है। तो अब इसे पलट लेते हैं।
तो सारी सबको पलट के दूसरी साइड भी सेक लेंगे और दो चार बार अच्छी तरह से उलट पलट करके अच्छी करारी बना लेंगे इसे। और मीडियम फ्लेम पे ही बनाएंगे ताकि ये अंदर से कच्ची ना रह जाए। अगर हम गैस को तेज़ रखेंगे तो ये बाहर से एकदम करारी लगेंगी और जल भी जाएंगी और अंदर से कच्ची रह जाएंगी। तो इसलिए हम मीडियम गैस में ही इसको बनाएंगे ताकि ये अंदर से भी अच्छी तरह से पक जाए। तो ये आप देख सकते हैं हमने अच्छी तरह से उलट पलट करके और कैसी फूली फूली सी पकौड़ियाँ लग रही हैं। तो ऐसे ही बना के तैयार कर दिए हैं। तो अब हम इसे निकाल लेते हैं, थोड़ा सा साइड में रोक लेंगे। आगे जितना भी हमारे पास और बचा हुआ डो है उसका भी हम ऐसे ही बना लेंगे। तो ये आप देखिए कितनी टेस्टी लग रही है देखने में ही। और जो हमारे पास बची हुई है वो भी हम डाल देते हैं। पर दो बार में ही बन के सारी तैयार हो जाएंगी। अगर आपको ये video थोड़ा सा भी पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो ये आप देखिए हमने सारी बना के तैयार कर दी हैं। तो आप इसे चटनी के साथ या चाय के साथ कभी भी हल्की फुल्की भूख हो तो आप खा सकते हैं, बच्चों के टिफ़िन में दे सकते हैं। तो अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। Thank you.